Welcome dear candidates, अगर आप जो है वो UPSC की फॉर्म फिलअप कर रहे हो और अगर आप जो है वो OBC कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपके पास जो है वो 27% रिजर्वेशन क्लेम करने का ऑप्शन रहता है। तो देखो सर्टिफिकेट की सीधा अगर पॉइंट पे आते हैं कि अगर आपका सर्टिफिकेट जो है वो फर्स्ट अप्रैल 2023 के बाद इशू होगा तो वो एक्सेप्टेबल होगा और वो जो है वो 5 मार्च 2024 से पहले बना होना चाहिए। इन शॉर्ट बस यही जो है वो बात है और ये दो पॉइंट आपको याद रखना है। अगर इससे पहले इस दोनों के बीच में अगर आपका सर्टिफिकेट बनना हुआ है then good, अगर आपका सर्टिफिकेट या तो इससे पहले बना हुआ है इन दोनों डेट के पहले या फिर इन दोनों डेट के बाद में, तो आपका सर्टिफिकेट जो है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के, के समय प्रॉब्लम आ सकती है। क्योंकि आप जो है वो देखोगे यहाँ पे जो है वो एट्थ नंबर नाइन्थ नंबर जो पैरा है तो इसमें जो है वो क्लियरली मेंशनड है कि OBC candidate का जो सर्टिफिकेट है वो जो है वो इशू होना चाहिए। यहाँ पे देखा, देखो आप लिखा हुआ है issued on and after first April 2023, okay, और not later than the closing date of civil services examinations, means 5 March से मीन्स बाद नहीं होना चाहिए। तो ये जो है वो टोटल जो है वो समरी है। और अगर आपको और भी डिटेल चाहिए कि सर्टिफिकेट कैसे बनवाना है, कहाँ से, तो इसके रिगार्डिंग मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो अपलोड कर दिया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप देख लेना। और ये सभी जो है वो फॉर्मेट होती है, ऐसी ही फॉर्मेट होती है, तो मीन्स ज़रूरी नहीं है कि एकदम जो फॉन्ट साइज़ है वो सभी मैच हो, क्योंकि वो जो है वो ऑफिस टू ऑफिस थोड़ी वेरी भी हो सकती है। लेकिन English और हिंदी में आपका सर्टिफिकेट अपना प्रोड्यूस करना होगा। और एक और बात कि अगर आप जो है वो कैटेगरी अपना चेंज कराने का बाद में सोचोगे तो चेंज कैटेगरी नहीं होता है, तो मेक श्योर कि आप वाइजली अपना जो है वो कैटेगरी चूज़ करें, बाद में आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए, तो इस बात का जो है वो आपको ध्यान रखना चाहिए। एंड मेक श्योर कि आप जो है वो लास्ट डेट से पहले अपना सर्टिफिकेट अगर आप नहीं बनवाए हो तो बनवा लो। और एक दूसरी भी केस हो सकती है कि आपका जो है वो सर्टिफिकेट आप अभी तक नहीं सर्टिफिकेट बनवाए और आपका सर्टिफिकेट फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद इशू हो, ओके, तो हो सकता है कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो एक्सेप्टेबल नहीं होगा, तो उस केस में आपको जो है वो आ, शायद आपको रिजर्वेशन का बेनिफिट ना मिल पाए, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी। एंड आप जो है वो अगर आपको श्योर नहीं है कि आपका सर्टिफिकेट बन पाएगा या नहीं बन पाएगा, तो आप जो है वो जनरल कैटेगरी से अपना सर्टिफिकेट, जनरल कैटेगरी से जो है आप फॉर्म फिलअप करना, ताकि आपको लेटर स्टेजेस में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। UPSC सिविल सर्विसेज के लिए जो है वो आपके पास enough number of mock test है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि 238 जो है वो टोटल टेस्ट है। और इवन अगर आप जो है वो अदर स्टेट जो है वो पीसीएस की जो है वो प्रिपरेशन कर रहे हो तो भी जो है वो आपके पास जो है वो enough number of test series रहते हैं। सिविल सर्विसेज की अगर आप बात करें तो देखो जैसे कि यहाँ पे जो है वो बीपीएससी, यूपीपीसीएस, जेपीएससी और ऐसे ही जो है वो डिफरेंट कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन की आपको enough number of mock test देखने को मिल जाती है। अगर मैं बात करूँ कि जो है आपकी प्रीलिम्स मॉक 2024 की, तो यहाँ पे आप देखोगे कि जो है वो 238 मॉक टेस्ट टोटल देखने को मिल रहे हैं। आउट ऑफ विच जो है वो आपको 26 प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं and 32 chapter test and 24 full test, okay, and these are accessible in mainly English and Hindi. And you can see that there are enough number of competitors, around 1.5 lakh students are there. तो यहाँ पे आपको जो है वो एक इनफ uh, जो है वो एक स्टूडेंट का नंबर मिल जाता है जहाँ पे आप जो है अपने पोटेंशियल को मेज़र कर सकते हो। ओके, अब देखो कि आप जो है वो इसकी थोड़ी मैं प्राइसिंग ये सभी बात कर दूँ तो देखो आप जो है इसका पास परचेज कर सकते हो एंड देन आपको जो है वो इसका फुल एक्सेस मिल पाएगा, क्योंकि अभी यहाँ पे जो है वो अनलॉक नाउ का ऑप्शन आ रहा है। तो सिमिलरली जो है वो आप और भी सारे कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशंस की भी प्रिपरेशन कर सकते हो एंड करंट अफेयर्स के लिए एंड रीजनिंग इन सभी के लिए भी जो है वो बहुत ही बेटर होगा आपके लिए। अगर इसकी जो है वो पास प्रो की प्राइसिंग ये सभी की बात करूँ तो देखो इसकी प्राइसिंग जो है वो आप फ्लक्चुएट होती रहती है, लेकिन अभी जो करंटली प्राइसिंग है टू इयर्स के लिए six forty nine and one year के लिए फोर नाइन्टी नाइन। लेकिन मैं आपको एक कूपन कोड दे दूंगा, ये जो कूपन कोड है JBYY16, इसको अगर आप अप्लाई कर दोगे तो आपको जो है वो टेन टू ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। So apply that coupon code and get the discount and you can also access all those examinations for which you are preparing for. And Testbook जो है वो आपको अच्छे Test Series प्रोवाइड करता है, तो आप जो है वो इसके साथ और भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस की भी प्रिपरेशन कर सकते हैं। So that will be much more beneficial for you. Thanks for watching and have a good day. Bye.